तो वेलकम हमारे सारे व्यूअर्स का और स्पोर्ट्स फैंस का, क्योंकि आज का ये वीडियो काफ़ी खास होने वाला है। आज का वीडियो सिर्फ फुटबॉल फैंस या हमारे स्पोर्ट्स फैंस के लिए नहीं है, लेकिन उन सारे व्यूअर्स के लिए भी है जो कि मेरी वीडियो देखते हैं। और आप सबके व्यूज़ की मदद से मेरे पहले हंड्रेड प्लस वॉचिंग आवर्स हो चुके हैं।
Oh my God! Wow!
और ये चैनल बने हुए एक महीना भी नहीं हुआ, तो इस मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छी अचीवमेंट है। अगर आप लोग का सपोर्ट इसी तरह बना रहा तो हम बहुत जल्दी हमारा जो टारगेट है फोर थाउजेंड वॉचिंग आवर्स का वो पा लेंगे। तो प्लीज़ आप वीडियो को ऐसे ही देखते रहिए और शेयर करिए ताकि लोग और देखें और हमारे देश की स्पोर्ट्स अचीवमेंट के बारे में जानें। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो और आप लोग को फिर से एक बार thanks.
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल sports hunting में और आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स टॉक्स विद दिवाकर।
तो आज का वीडियो हमारा A F C under twenty three Asia cup के बारे में होगा, जो कि दो हज़ार चौबीस में Qatar में होने वाला है। लेकिन उससे पहले इसके Qualifiers खेलने जाने हैं और ये Qualifiers के लिए जो ड्रॉ था वो निकल चुका है जून में ही। लेकिन मैं वेट कर रहा था कि मैच डेट जब क्लोज आएगी, जो कि September में है, तब मैं ये वीडियो बनाऊँगा ताकि आप लोग को भी फटाफट मिल जाए इन्फॉर्मेशन और उस हिसाब से हमारे जो फैंस हैं अपना टाइम मैनेज कर मैच देखने का। तो मैं पहले बता दूं आपको कि इस टॉपिक के बारे में मैं दो वीडियो बनाने की सोच रहा हूं। पहले आज के वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि India का कौन सा ग्रुप है, किन के साथ उसका मैच लगा है। साथ में ये बताऊंगा कि हमारे जो पड़ोसी मुल्क है जैसे पाकिस्तान और बांग्लादेश, वो भी हैं इसमें, तो वो भी किससे किससे मैच खेलेंगे वो, तो ये सारी बात होंगी। साथ में ये भी बात किया जाएगा कि क्वालिफिकेशन राउंड का प्रोसेस क्या है, कैसे जो मेन इवेंट होने वाला है दो हज़ार चौबीस के Qatar में, वो कैसे वहाँ तक कैसे पहुँचेगी टीम्स, तो ये सारी बात होगी। उसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें मैं India के बारे में और उसकी हिस्ट्री और क्या उससे क्या फ़ायदे होने वाले हैं India को पेरिस ओलंपिक्स के लिए, ये सारी बात मैं आपको बताऊँगा। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। लेकिन उससे पहले वही बात कि आप अगर हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिए, क्योंकि आप ही लोग के सपोर्ट से चैनल चल रहा है। तो शुरू करते हैं। तो A F C Asia cup under twenty three जिसका क्वालिफायर September में होगा, चार September से लेके बारह September के बीच में। और टीम के बारे में बात करते हैं, टोटल 43 टीम्स हैं क्वालिफिकेशन राउंड में, जिस और उसमें से दस ग्रुप बनाए गए हैं जिसमें कि चार चार टीम है। साथ में लास्ट ग्रुप जो है उसमें सिर्फ तीन टीम रखे गए हैं, जो कि तुर्कमेनिस्तान, इंडोनेशिया और चाइनीज़ ताइपे है। तो ये टोटल इलेवन ग्रुप हुए। अब इस ग्रुप में सबसे इंपॉर्टेंट ग्रुप जो है वो है ग्रुप डी, Group G और ग्रुप एच। वो क्यों, पहले मैं बता दूं ग्रुप डी के बारे में आपको। तो ग्रुप डी में आपको हमारे पड़ोसी मुल्क मिलेगा पाकिस्तान, जिसके साथ है Bahrain, पैलेस्टाइन और जापान। तो मैं बताता हूँ पाकिस्तान के लिए बहुत मुश्किल होने वाला है, बहुत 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 मुश्किल होने वाला है कि वो क्वालिफाई कर पाए आगे के राउंड के लिए। क्यों? क्योंकि ये सारी की सारी टीम जो दिख रही है इसमें Bahrain, पैलेस्टीन और जापान, और ये काफ़ी तगड़ी टीम है, और जापान तो बहुत ही तगड़ी टीम है, उसके सामने तो मुझे लगता ही नहीं कि पाकिस्तान टिक पाएगी। तो ये तीन टीम Bahrain, पैलेस्टीन और जापान पाकिस्तान को एकदम उड़ा के रख देगी, मैं समझ रहा हूँ जहाँ तक। तो एक बात होगी ग्रुप डी की। लेकिन अब बात आती है ग्रुप एच की, जहाँ पे आपको हमारे एक और पड़ोसी देश मिलेगा बांग्लादेश, साथ में उसके मलेशिया है, Thailand है और फिलीपींस है। तो फिर मैं बता दूं कि बांग्लादेश इन सारी टीमों में सबसे कम रैंक की टीम है, मतलब सबसे बेकार रैंक की टीम, जो कि वन एटीज़ के आसपास में रहती है। साथ में मलेशिया है जो कि 136 के आसपास है। Thailand का बता चुका हूँ, काफ़ी अच्छी टीम है। आसियान ग्रुप में सबसे अच्छी टीम मैं कहूँगा Vietnam के बाद Thailand है, वो है 113 रैंक के साथ, और आपकी मलेशिया है वो 135 रैंक के आसपास है। तो काफ़ी अच्छी टीम है ये सब और ये काफ़ी आपको दिक्कत में डालने वाली है। बांग्लादेश के लिए मैं कह दूं कि बहुत मुश्किल होने वाला है, लेकिन बांग्लादेश अगेन एक अच्छी टीम है, मैं मानता हूँ पाकिस्तान के मुकाबले काफ़ी अच्छी टीम है, तो कुछ अच्छा तो कर सकती है, हो सकता है कुछ अच्छा कर पाए। तो मेरे हिसाब से आप अगर देखिए तो बांग्लादेश को काफ़ी एक ईजी ग्रुप मिला है एक तरीके से देखा जाए, एक साइकोलॉजिकल तरीके से देखा जाए, लेकिन और प्लेयर्स कैसे खेलेंगे ये मैटर करता है और ये मायने रखता है, तो देखा जाएगा जो मैच होगा। तो ये दो ग्रुप की बात होगी। अब बात आती है हमारे मेन ग्रुप के बारे में, जो कि हमारा है Group G, जिसमें हमारी टीम इंडिया है और साथ में तीन इंपॉर्टेंट टीम है, Maldives, China और UAE. तो मेरे हिसाब से अगर आप लेंगे तो UAE का मैच इंडिया के लिए थोड़ा टफ होगा, चैलेंजिंग होगा, लेकिन उसके अलावा एक तरफा तो नहीं कहेंगे, लेकिन थोड़ा मतलब मान के चलिए कि 19-20 का फ़र्क होगा। UAE एक अच्छी टीम है मैं कहूँगा। इससे पहले मुकाबले हुए हैं अंडर 23 के, UAE ने वहाँ पे इंडिया को हराया ही है, तो ये बात है। अब आती है बात की China और Maldives के बारे में, तो Maldives को इंडिया इजीली फेस कर लेगी, इंडिया इजीली उसको हरा भी देगी, मैं जानता हूँ जहाँ तक।
और रही बात China की, तो
China को इजीली ना सही, कम से कम थोड़ा मेहनत करके उसको हराया जा सकता है। तो China के रैंकिंग और इंडिया के रैंकिंग और UAE के रैंकिंग में ज़्यादा फ़र्क नहीं है। वही फुटबॉल में ये रैंकिंग ज़्यादा मायने नहीं रखती, क्योंकि players at the end of the day खेलते हैं और, और उनके परफॉर्मेंस के बेस पे ही मैच जीता जाता है। तो अब बात आती है कि सिलेक्शन आगे क्या होगा, कैसे चलेगा मतलब।
तो मैं बता दूं कि जो हर ग्रुप में जो टॉप फिनिश करेगा वो ऑटोमेटिकली क्वालिफाई कर जाएगा नेक्स्ट लेवल के लिए या फिर मेन इवेंट के लिए,
जो कि 2024 में होना है Qatar में, तो वहाँ के लिए तो क्वालिफाई कर जाएगा। तो इस तरह से 11 ग्रुप हैं और 11 टीम निकल जाएंगी यहाँ से, ऊपर से 11 टीम मिल गई आपको। उसके बाद जो चार बेस्ट सेकेंड टीम होंगी, यानी जो सेकेंड फिनिश किए होंगे अपने ग्रुप में, उनमें से चार जो बेस्ट होंगे उनको लिया जाएगा। साथ में Qatar अपने आप ऑटोमेटिकली क्वालिफाई करेगा क्योंकि वो होस्ट है। तो ऐसे चार टीम को मिला के और Qatar को मिला के पाँच होते हैं, और वो जो ग्यारह पहले क्वालिफाई कर चुके होंगे फर्स्ट होने के कारण, उनको मिला के सोलह टीम होती है, और ये सोलह टीम जाएंगी हमारा Qatar का एशिया कप खेलने के लिए अंडर ट्वेंटी थ्री का। तो ये हो गया क्वालिफिकेशन की बात। अब बात आती है कि वेन्यू क्या रहेगा। तो हर एक ग्रुप में से, यानी जितने ग्रुप बांटे गए हैं, हर एक ग्रुप में से एक एक टीम को चुना गया है जो कि वेन्यू बनेगा उस पूरे ग्रुप के लिए। जैसे इंडिया का जो ग्रुप है उसमें China को चुना गया है एज अ वेन्यू, और इंडिया वहाँ जाएगी China में खेलने के लिए। बाकी टीम आपकी UAE और आपके साथ Maldives भी वहाँ जाएगी मैच खेलने के लिए। तो ये राउंड रॉबिन टाइप का मैच होगा और इसमें सबको मैच खेलना है, और जो ऑफ पे रहेगा वो जाहिर सी बात है क्वालिफाई कर जाएगा। इसी तरह और बाकी जो ग्रुप्स है उनका वेन्यू ये है Jordan रहेगा, फिर कोरिया आपका, उसके बाद आपका आता है Vietnam, फिर Bahrain और उसके बाद Uzbekistan, फिर Kuwait है और China आपको बता ही चुका हूँ मैं, उसके अलावा Thailand है और Tajikistan है, उसके बाद आपका इंडोनेशिया है और एक लास्ट है आपका Saudi Arabia. तो यही सब थी। अब इसके बाद जो वीडियो आएगी उसमें आपको मैं India का स्क्वाड बता दूंगा और India का हिस्ट्री बता दूंगा, साथ में India को क्या फ़ायदा होगा वो भी बता दूंगा कि India अगर जीतती है यहाँ पे तो क्या India को फ़ायदा हो सकता है। अगर आपने वीडियो पूरी देखी और आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ शेयर करिए और वीडियो को लाइक करिए। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में इसी वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।